जी नमस्कार दोस्तों, good afternoon, very good afternoon to all of you. कैसे हैं आप सारे लोग? काफ़ी लंबे अरसे बाद हमारी आपकी मुलाकात हो रही है और मुझे उम्मीद है कि आ, होली में आप कुछ ऐसा नहीं किए होंगे कि तबीयत खराब हो। आप बहुत ही अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, कुशल होंगे दोस्तों। और जैसा कि मैंने बताया था कि होली की छुट्टियों के बाद बिल्कुल एक घमासान मच जाएगा, क्योंकि अब आप अगर उठा के देखें दोस्तों तो अगर RBI अटेंडेंट की बात की जाए तो तुरंत के तुरंत एग्जाम है। और उसके बाद जहां तक बात है हमारे आ, मतलब जो ग्रेजुएशन के बाद जो एलिजिबिलिटी होती है फॉर्म भरने की, यानी कि आ, जो आपके बैंकिंग के मेन एग्जाम्स होते हैं जैसे sbi clerk है ना, ये सब SBI clerk, SBI PO, ये सारे के सारे सिलसिलेवार मतलब सिलसिला शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो ये अब शुरू होने वाला है, ऑल ओके ना, ठीक है। तो ये अब शुरू होने वाला है, इसलिए अब छुट्टी वगैरह तो चलिए आपकी बीत चुकी है दोस्तों। शुरू करते हैं बिल्कुल ताबड़तोड़ तरीके से। हाँ, सारी क्लासेज आज से होंगी, हम आपको बता दें सारी की सारी क्लासेस दोस्तों होंगी अब, ठीक है। परेशान होने की जरूरत नहीं है। अब छुट्टी लिए थे यार, लेकिन छुट्टी में परेशान ही एक तरीके से का मतलब आ, छुट्टी भले तो छुट्टी टाइप में हुआ नहीं है। और एक तो सबसे बड़ा ये कि पता नहीं संतोष सर ने कि शुभम सर ने किसने मतलब बता दिया आप लोगों को कि शांतनु जी की एंगेजमेंट है, है ना, शादी करने गए, तो ये अलग एक वो था है हर जगह पे <laughs> कॉन्ग्रेचुलेशन कॉन्ग्रेचुलेशंस मतलब। तो हम आपको बता दें एक तरीके का ये भ्रम है जो कि फैलाया गया है, है ना। और ऐसे हम चुपचाप शादी नहीं होगी यार, तुम शादी होगी भोले बाबा की बारात देखे थे मतलब, हाँ सारे लोग निमंत्रित रहोगे, सारे लोग को निम, हाँ सबका निमंत्रण मिलेगा, सब लोग पहुंचना एकदम बड़े स्तर पे, ठीक है। तो अभी शादी वादी, हाँ अभी शादी वादी जैसा कुछ नहीं है, अभी आप फोकस करें इस पे, ठीक है। तो शुरू करते हैं, थोड़ा शेयर वगैरह किया जाए। हालांकि एक अभी से ही शुरू भी, इवन कुछ देर पहले ही हम आए हैं, तो एक हफ्ते के गैप के बाद हो रहा है। तो अब ये आप सारे लोग, आप लोग की जिम्मेदारी बनती है बच्चों को इन्फॉर्म करना कि हाँ गुरुजी पहुंच गए हैं स्टूडियो में और क्लासेस शुरू हो चुकी हैं, ठीक है। अब देखो लड़की देखने गए हैं, हे भगवान, ऐसा कुछ नहीं भैया, ठीक है। होली और दिवाली दो, दो त्योहार ऐसे हैं जिस दो त्योहार में थोड़ा चार पांच दिन का गैप जो है वो हम लेते हैं, मतलब ठीक है, चार पांच दिन का गैप होता है छुट्टी में। अब थोड़ा दूर है घर यार, तो आने जाने के एक दिन चला जाता है, दो दिन, एक दो दिन घर रहने पे, यही था और कुछ नहीं, ठीक है। चलिए <clears throat> बात उठी है तो कुछ तो सच्चाई जरूर होगी। अरे तुम बहुत दुष्ट हो गए हो, हमको लग रहा है होली खुमारी तुम्हारी उतरी नहीं अभी, ठीक है। अब थोड़ा सा चलिए शुरू करते हैं। आज हम लोग का टॉपिक जो है दोस्तों probability है, और आपके बैंकिंग पॉइंट ऑफ व्यू से बेहद इंपॉर्टेंट टॉपिक कह सकते हैं हम इसे, क्योंकि जहां तक बात है प्रीलिम्स हो या मेंस हो तो झलक जरूर दिखती है। probability आपका 10 अर्थमेटिक, प्रीलिम्स में यूजुअली 10 अर्थमेटिक के सवाल आते हैं 35 में से, 35 में 10 आते हैं, उसमें एक सवाल आपको probability का मिल जाता है। और वही अब पीओ प्रीलिम्स दे रहे हो तो हो सकता है डेटा सफिशिएंसी में कुछ जगहों पे probability की झलक मिल जाए। बाकी मेंस में तो रहता ही रहता है, अगर बड़ी अच्छी किस्मत है तो probability पे डीआई भी आपको मिल सकती है, ठीक है। डेटा सफिशिएंसी हुआ, क्वांटिटी कंपैरिजन हुआ, Q one Q two, arithmetic के जो वर्ड प्रॉब्लम बनाए जाते हैं उनमें probability की झलक जरूर देखने को मिलती है। तो मेरे दोस्तों probability सीखना आपके लिए आवश्यक है अगर आप बैंकिंग एस्पिरेंट हैं तो, ठीक है। अच्छा, अभी खुमारी नहीं उतरी ना, ठीक है, मुंह धुल के आओ एक बार, एक बार मुंह धुल के आओ तो खुमारी उतर जाएगी, या तो पिताजी के सामने चले जाओ तो ज्यादा बेहतर होगा। सबसे बढ़िया विकल्प यही है, होली खुमारी उतारने का सबसे बढ़िया विकल्प है, है ना, कि एक बार पिताजी के सामने जाके पिताजी के पैर छू के बोल दो हैप्पी होली पापा, बस। हाँ, बस इतना कर दो। <clears throat> होली पे आप लोग के क्षेत्र में इस तरीके की घटनाएं जरूर घटी होंगी। थोड़ी बातचीत कर लेते हैं, टॉपिक तो हम लोग का आप तो भाई अब सिलसिला शुरू हुआ है तो सिलसिला तो आगे बढ़ता ही रहेगा, पढ़ाई तो कंटिन्यू होती रहेगी, लेकिन अब होली के बाद मुलाकात हुई तो कुछ बातें हो जाए आपसे। होली के दिन निश्चित तौर पे मुझे पूरा यकीन है कि आपके आसपास इस तरीके की घटनाएं जरूर घटी होंगी, जहां पे कुछ आपके मित्रगण जो कि कभी मतलब पापा से उनका इस तरीके का रिश्ता होता है कि पापा अगर घर के अंदर है तो भाई साहब घर के बाहर है, और पापा अगर घर के बाहर है तो भाई साहब घर के अंदर। इस तरीके का एक उम्र के में एक उम्र होती है, है ना। कॉलेज के बाद जो है जब ये प्रिपरेशन कर, प्रिपरेशन करते हैं तो ज्यादातर कंडीशन में, सबका नहीं कह सकते, लेकिन ज्यादातर कंडीशन में पिताजी से ऐसे ही रिश्ते बन जाते हैं जब तक मतलब फाइनली आप जॉब वगैरह नहीं ले लेते हैं। तो <clears throat> हमारे यहाँ क्या हुआ हम बताते हैं। ऐसे ही हमारे कुछ मित्र यार थे, अभी भी प्रिपरेशन वगैरह कर रहे हैं वो, तो पिताजी से ऐसा ही रिश्ता है। और होली का खुमारी देखो, होली <laughs> मतलब फुल हाँ माहौल बन के एकदम, ठीक है, जाके सीधा पिताजी के पैर छू कह रहे हैप्पी होली पापा। <laughs> अच्छा, पापा उनको सर पकड़ के दो तीन बार हिलाए, हाँ पहचानो किससे बात कर रहे हो तुम। तो <laughs> यही सारी बातें। तो बस उतार खुमारी उतारने का एक हमने आपको विकल्प बताया आपको। कुछ जगहों पे चूंकि क्या है कि होली दो तीन दिन मनाई जाती है, है ना, जैसे प्रयागराज में दो तीन चार दिन होली चलती है। आप में से जो लोग प्रयागराज के होंगे पता है, दो तीन दिन होली चलती है। वहां पता लगा एक दिन इस एरिया की होली है, एक दिन उस एरिया की होली है, इस टाइप में। बहरहाल अब हम probability टॉपिक की दोस्तों हम लोग शुरुआत करते हैं। हेडिंग डाल के लिखना probability, ठीक है। अब ये वास्तव में probability है क्या, जरा इसके बारे में जान ले। प्रोबेबल शब्द आप कब इस्तेमाल करते हैं इस पे आप समझें, हाँ भाई, कि प्रोबेबल शब्द कब इस्तेमाल करते हैं। जब किसी भी, जैसे आपसे पूछा जाए कि भाई ये बताओ कि सूरज पूरब में उदय होता है क्या? तो क्या आप प्रोबेबली, क्या ये बोलेंगे कि प्रोबेबली यस? प्रोबेबल शब्द तो नहीं यूज करेंगे ना, ऑफ कोर्स यस, है ना, प्रोबेबल शब्द तो नहीं यूज करेंगे। हम आपसे पूछ लेंगे अच्छा बताइए कि हफ्ते में सात दिन होते हैं क्या, तो क्या आप प्रोबेबली बोलेंगे कि प्रोबेबली यस? नहीं, बिल्कुल श्योर है, बिल्कुल सात दिन होते हैं तो होते हैं। अच्छा, अगर हम आपसे कहते हैं सूरज पश्चिम में उदय होता है, क्या सूरज पश्चिम में उदय होता है, तो क्या आप प्रोबेबली बोलेंगे? नहीं बोलेंगे। आप तो सीधा बोलेंगे नहीं बिल्कुल नहीं, गलत बोल रहे हैं एकदम, शायद तो नहीं, नहीं बोलेंगे ना, शायद शब्द नहीं इस्तेमाल करेंगे ना। तो शायद शब्द कहां इस्तेमाल करते हैं? अगर हम आपसे पूछे कि तुम तैयारी कर रहे हो, आप ही sbi clerk का फॉर्म भर मान लो भरोगे तो तुम इस बार sbi clerk में तुम्हारा सिलेक्शन हो जाएगा। अब इसमें क्या तुम निश्चित तौर पे एकदम कह दोगे नहीं नहीं हो ही जाएगा या नहीं होगा? अब इसमें क्या असमंजस वाली स्थिति आ गई, असमंजस वाली स्थिति आ गई है। क्या चिंटू इस बार दसवीं की परीक्षा में अस्सी परसेंट से ज्यादा अंक लेके आएगा? अब इसमें भी मत कह देना कि नहीं नहीं सवाल ही नहीं, इसमें प्रोबेबल शब्द यूज नहीं करेंगे गुरुजी, हम चिंटू जानते हैं किस तरीके का लड़का है, वो वो कत्ता ही नहीं लेके आएगा। तो ये तो फिर अलग विषय है। तो मेरी बातें समझ पा रहे हैं आप सारे लोग? सर शादी में बुलाएंगे या उल्लू बनाते हैं हम सबको? अरे महाराज, अरे होगी तब बुलाएंगे ना, जब होगी तो बुलाएंगे, ठीक है। तो अब समझो यहाँ पे <clears throat> देखिए क्या है कि हम आप सभी दोस्तों से अनुरोध करना चाहते हैं कि ये एंगेजमेंट और शादी वाला जो विषय है इस पे हम काफी सफाई दे चुके हैं, तो कृपा करके मतलब अब अब इस चर्चा को यहीं पे विराम किया जाए, हम लोग थोड़ा और आगे कंटिन्यू करें अपनी चीजों को, ठीक है इतना। <clears throat> तो कहने का मतलब प्रोबेबल शब्द हम लोग उस जगह पे यूज करते हैं जहां पे किसी चीज के निश्चित होने की मतलब आसार नहीं होते, कोई भी घटना निश्चित तौर पे घटित होगी उसके आसार नहीं होते, वहां पे हम प्रोबेबल शब्द यूज करते हैं। और प्रोबेबल में फिर वही कि उसके घटित होने के कितने चांसेस हैं और उसके ना घटित होने के कितने चांसेस हैं, इन्हीं चीजों को काउंट करते हैं हम probability के अंतर्गत, ठीक है भाई। जैसे आज बारिश होगी क्या, तो अब यहां पे क्या हुआ, क्या आज बारिश होगी, तो बारिश होने की जो संभावना है दोस्तों ये मतलब ये श्योर नहीं है। आप बादल देख, हाँ लग तो रहा है होगी, समझ गए आप। कहने का मतलब ये हुआ कि जहां अब यहाँ पे आपके पास निश्चित तौर पे आप नहीं बोल सकते, इसलिए प्रोबेबल शब्द का इस्तेमाल करते हैं। स्टार्ट करने से पहले एक मतलब एक छोटी सी लाइन मुझे याद आ रही श्रद्धेय अटल जी की, बहुत अच्छी लाइन है, सुनना आपको शायद अच्छी लगे। अटल जी की एक कविता है।
जो कल थे वो आज नहीं है, जो कल थे वो आज नहीं है, जो आज हैं वो कल नहीं होंगे। सुनना ध्यान से, नहीं तुम्हारे पल्ले नहीं पड़ेगी, सही बता रहे हैं, वो ध्यान से सुनना, एक एक शब्द को रोक रोक के बोल रहे हैं। जो कल थे वो आज नहीं है, जो आज हैं वो कल नहीं होंगे। होने ना होने का क्रम यूं ही चलता रहेगा, होने ना होने का क्रम यूं ही चलता रहेगा, और हम आज हैं सदा रहेंगे, ये भ्रम भी सदा बनता रहेगा। बहुत लोग होते हैं कि बस हम आज हैं, पूरे जीवन भर हम मतलब पूरा है सदियों तक हमारा वो रहेगा। लोग रहते हैं इसको बहुत सारे लोग कि हम आज हैं और सदा रहेंगे, ये भ्रम भी सदा बनता रहेगा। अगली लाइन है इसकी कि सत्य क्या है, सत्य वास्तव में सत्य क्या है, होना या ना होना। सत्य क्या है, होना या ना होना। मेरे हिसाब से सत्य दोनों है। जो है उसका होना सत्य है और जो नहीं है उसका ना होना सत्य है, दोनों सत्य है। जो है उसका होना सत्य है और जो नहीं है उसका ना होना सत्य है। दोस्तों, सूरज पूरब में उदय होता है, बात यथार्थ है, सत्य है। सूरज पूरब में उदय होता है, सूरज पश्चिम में उदय नहीं होता, ये बात भी यथार्थ सत्य है कि सूरज पश्चिम में उदय नहीं होता है। तो सत्य असत्य ये सारी चीजें हुई, थोड़ी बस दो लाइन याद आ गई थी। अभी इसमें हम लोग यहाँ पे चर्चा करते हैं। देखो probability के अंतर्गत हम लोग क्या पढ़ते हैं, probability के अंतर्गत हम लोग को बेसिकली पढ़ना क्या क्या है उसके बारे में जान लेते हैं, फिर क्वेश्चंस पे आते हैं हम लोग, ठीक है। बहुत सारी चीजें हमें इसमें सीखनी है दोस्तों। हम लोग बेसिकली अपने बैंकिंग सिलेबस की अगर बात करें तो probability में हमें इन चार चीजों को पढ़ना होता है। कॉइन के क्वेश्चंस हमें मिलते हैं दोस्तों सॉल्व करने के लिए, डाइस से रिलेटेड सॉल्व करने को मिलते हैं। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे कार्ड से रिलेटेड इस चीज को बढ़िया सुंदर से नोट्स बना के लिखना। फाउंडेशन क्लास है इसलिए हम बहुत ऐसा क्वेश्चन सॉल्यूशन नहीं करवा रहे हैं। सीखना बड़ी मुश्किल होती है, आप लोग को probability छोड़ देते हो। मैंने परमुटेशन कॉम्बिनेशन आपको सिखाया है, आप अगर देखेंगे वीडियो अच्छे से सीख जाएंगे। सवाल और उसका उत्तर मात्र ही सिखाना नहीं होता है, देखो ध्यान से। तो ये इतनी चीजें हो गई दोस्तों। और इसके अलावा जो आपको मिलते हैं सबसे ज्यादा जो क्वेश्चंस बनते हैं वो बॉल से बनते हैं, यानी कि इसी को मार्बल से भी हम लोग कह सकते हैं। तो सबसे ज्यादा क्वेश्चन आपके यहां से बनते हैं। कार्ड से क्वेश्चन अच्छे लेवल के बनाए जा सकते हैं और ज्यादातर जो कैट का एग्जाम होता है उसमें probability क्वेश्चन ज्यादातर कार्ड से ही रहते हैं। ये दोनों हमारे जो है बेसिक है, ये हमारा बेस क्रिएट करते हैं। कॉइन और डाइस जो है ये बेस क्रिएट करते हैं, ठीक है भाई। ये चार चीजें हमें पढ़नी होती हैं। अब जब probability की बात उठी ही है तो थोड़ा सा कुछ और चीजें जान लेते हैं। जैसे कि मैंने आपसे कहा कि बारिश होगी क्या, तो बारिश हो जाए ये आपके फेवर की घटना हुई, और बारिश ना हो ये आपके फेवर की घटना नहीं हुई। अब इसी में एक ये चीज फेवर की घटना, अपने फेवर की ना घटना, बाकी साथ ही साथ टोटल इवेंट्स कितने होते हैं, इससे बात की जाए कि टोटल इवेंट्स क्या होते हैं दोस्तों, इसी को हम लोग यहां पे कह रहे हैं। ध्यान रखें दोस्तों, यहां पे हम लोग एक शब्द लिख रहे हैं एनएस। ये एनएस क्या है?
एनएस अगर देखा जाए तो probability की लैंग्वेज में इसको हम लोग सैंपल स्पेस बोलते हैं। probability की लैंग्वेज में इसको हम लोग सैंपल स्पेस बोलते हैं। और अगर इसी को देखा जाए कि सरल शब्दों में क्या है तो ये होता है टोटल पॉसिबल इवेंट्स। नोट करते चलें दोस्तों, टोटल पॉसिबल इवेंट्स। ठीक है, मुझे पता है आप सारे लोग क्वेश्चंस का इंतजार कर रहे हैं, हम आपको क्वेश्चंस भी प्रोवाइड कर रहे हैं बहुत जल्दी। पहले कुछ चीजें आप समझ ले। टोटल पॉसिबल इवेंट्स जो होती हैं, ये इसको हम लोग क्या कहते हैं, एनएस से रिप्रेजेंट करते हैं, सैंपल स्पेस इन्हें बोलते हैं। साथ ही साथ मेरे दोस्तों अगर आपसे कहा जाए कि आपके फेवर की जो घटना है इसको हमने एनई से रिप्रेजेंट कर दिया और इसको हम लोग probability की लैंग्वेज में बोलते हैं मेरे भाई सैंपल पॉइंट्स। ठीक है, सैंपल पॉइंट्स इनको बोला जाता है। और ये क्या होती हैं, ये आपकी फेवरेबल इवेंट होती हैं। मतलब समझे, अगर आपने एक डाइस रोल करवाया और हमने आपसे पूछा कि बताओ तीन आने की probability क्या है, आपने एक डाइस रोल कराया, हमने आपसे कहा बताइए तीन आने की probability क्या है, तो तीन आने की जो घटना है वो आपके फेवर में है। भाई अगर डाइस आपने रोल कराया, टोटल कितनी घटना घट सकती है, छह घटनाएं घट, घट सकती हैं, या तो एक आएगा, दो, तीन, चार, पांच, छह, कुछ भी आ सकता है। मैंने आपसे कहा कि भाई तीन आने की probability बनाए, तो तीन आने की घटना कितनी हुई, सिर्फ एक घटना हुई, यानी छह में से एक घटना आपके फेवर में रही, तो छह क्या हुआ आपका सैंपल स्पेस हुआ। एक घटना आपके फेवर में रही, वो क्या हुआ आपका सैंपल पॉइंट हुआ। और इसी का जो रेशियो होता है वो होती है हमारी probability. ठीक है, तो probability अगर देखा जाए, probability ऑफ फेवरेबल इवेंट इसको बोलेंगे, और ये हो जाएगी आपकी क्या होती है सैंपल पॉइंट और डिवाइड बाय सैंपल स्पेस। ठीक है, यानी कि जो आपके फेवर में है उसको टोटल से अगर हम लोग डिवाइड कर देंगे, ठीक है भाई, अगर हम जो आपके सामने जो फेवर में आपकी घटनाएं हैं उसको टोटल घटनाओं से डिवाइड कर देंगे तो यहां से मुझे दोस्तों probability मिल जाएगी। क्लियर, क्लियर हो गया इतना? अच्छा एक बात बताओ, जैसे मैंने कहा कि यार तीन आने की probability बताओ, तो आपने कहा गुरुजी तीन आने की घटना तो एक ही हुई और टोटल घटनाएं हैं छह, तो probability हो जाएगी एक बटे छह, वन बाई सिक्स हो जाएगी। बात सही है। अच्छा अगर ये भी दिमाग लगाओ, तीन ना आने की probability, तीन आने की कितनी घटना घटी, सिर्फ एक, एक से लेकर डाइस पे एक से लेकर के छह तक के नंबर होते हैं, तीन सिर्फ एक पे लिखा होता है, यानी एक घटना आपके फेवर में। कितनी घटना आपके फेवर में नहीं है, पांच घटनाएं इसके अलावा बच रही है, एक भी आ सकता है, दो आ सकता है, चार, पांच, छह, कुछ भी आ सकता है, यानी पांच घटनाएं आपके फेवर में नहीं है। तो इसी को हम लोग बोलते हैं probability of non favourable event, यानी इसको हम लोग बोलते हैं पीई डैश, और ये क्या हो जाता है दोस्तों, एन ई डैश और डिवाइड बाई एन एस, यानी कि ठीक है एन ई डैश का मतलब क्या हुआ, नॉन फेवरेबल इवेंट, यानी हम नॉन फेवरेबल इवेंट भी निकाल सकते हैं और यहाँ पे फेवरेबल इवेंट भी निकाल सकते हैं। अच्छा एक बात बताओ, one by six plus five by six one होता है ना, one by six plus five by six one होता है। ऐसे ही हमेशा आप देखेंगे, हमेशा इस चीज को पाएंगे कि हमेशा probability ऑफ फेवरेबल इवेंट और probability of non favourable event का जो सम होता है वो हमेशा वन ही होता है। इंपॉर्टेंट है, नोट करके लिखना इस चीज को, ठीक है। इंपॉर्टेंट रिजल्ट है कि probability of favourable event plus probability of non favourable event इसका सम सदैव वन होता है। यानी हम ये आपसे कहना चाह रहे हैं कि कोई भी घटना घट रही है उसकी प्रायिकता और उस घटना के ना घटित होने की प्रायिकता, इन दोनों का योगफल सदैव वन होता है। इतना नोट कर लिया सब लोगों ने? <clears throat> एक बार थम्स अप करना, ठीक है भाई, क्लियर इतना? अब चलिए यहां तक ओके हो गई। अब चीजों को थोड़ा सा और आगे बढ़ाते हैं, ठीक है। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे क्वाइन से रिलेटेड। तो नोट करें आप सारे लोग दोस्तों, क्वाइन से रिलेटेड सवाल कैसे बनते हैं, क्या-क्या चीजें हो सकती हैं, इसके बारे में हम लोग यहाँ पे डिस्कशन करने चल रहे हैं। तो बस आप नोट करें सबसे पहले क्या चीज दोस्तों, क्वाइन, ठीक है। तो सबसे पहले तो ये कि अगर कभी भी एक क्वाइन टॉस किया जाए, कुछ नहीं समझ आ रहा है, अरे राम राम, और कितना सरल तुम समझ, probability और कितना स-, समझने की उम्मीद करते हो तुम, ये बताओ। इतने तुमको कहानी टाइप में हम सुना रहे हैं, अभी भी तुम्हें समझ नहीं आ रहा है। चलो कोई बात नहीं, कोशिश करो। अभी शुरू, अभी क्वेश्चन तो एक भी नहीं स्टार्ट किया मैंने, आप कोशिश करें सीख जाएंगे। अगर एक बात बताओ, ए-, अब ऐसे एकदम सरल समझो, एक कॉइन आपने टॉस किया, ठीक है, अगर आपने वन कॉइन टॉस किया, ठीक है, एक कॉइन आपने टॉस किया, तो आप ये बताओ कितनी घटनाएं घट सकती हैं। अगर एक, अगर एक कॉइन आपने टॉस किया तो कितनी घटनाएं टोटल घट सकती हैं दोस्तों, जिसको कि हम एनएस कहते हैं, सैंपल स्पेस। तो आप कहोगे गुरुजी दो घटनाएं घट सकती हैं। क्या-क्या हो सकती हैं वो भाई, या तो हेड आएगा या तो क्या आएगा, टेल आएगा, या तो हेड आएगा या तो टेल आएगा, यही दो घटनाएं घट सकती हैं। अगर मान लीजिए दोस्तों दो कॉइन टॉस किए गए, अब कितनी घटनाएं घट सकती हैं, अब कितनी घटनाएं घट सकती हैं, तो आप कहोगे कि अब यहां पे कुल मिलाकर के चार घटनाएं घट सकती हैं। और वो चार घटनाएं क्या-क्या होंगी जरा वो आप देख लें, निगाह डालें यहाँ पे। हो सकता है पहले कॉइन पे हेड आए दूसरे वाले पे टेल आ जाए, या पहले पे हेड आए और दूसरे पर भी हेड आ जाए, यही हो सकता है। या तो पहले पे टेल आए और उस पे पहले, पहले पे टेल आए दूसरे पे हेड आए, या तो पहले पे टेल और दूसरे दोनों पे टेल आ जाए। तो इतनी तरीके से यहाँ पे चार घटनाएं घट सकती हैं। बात क्लियर है दोस्तों, हेड या फिर टेल। अगर एक कॉइन टॉस किया गया तो सैंपल स्पेस वो होगा, अगर दो कॉइन टॉस किया गया तो इतने सैंपल स्पेस बन सकते हैं। मान लीजिए दोस्तों अगर तीन कॉइन टॉस किया गया तो उस कंडीशन में आपका सैंपल स्पेस क्या होगा, तो आप कहोगे सैंपल स्पेस उस टाइम पे एट होगा। और देखो वो सैंपल स्पेस क्रिएट कैसे करोगे, ठीक है भाई, इसको बहुत अच्छे से देखना कि कैसे बनाएंगे आप उस सैंपल स्पेस को, ध्यान से देखो। <clears throat> आप सबसे पहले तो यहाँ पे चार बार ऐसे हेड लिख दें, ठीक, फिर यहां पे चार बार आप लिख दें टेल, इसके बाद दो हेड दो टेल, दो हेड दो टेल, फिर से दो हेड और दो टेल, फिर से एक हेड एक टेल, एक हेड एक टेल। ये बनाना सीख लो, नहीं तो फिर बना नहीं पाओगे तुम।
हाँ रटोगे अगर ना तो बना नहीं पाओगे बेटा। तो ये कुल मिलाकर के आठ घटनाएं ये घटेंगी। इसका मतलब क्या है, आपने तीन कॉइन टॉस किए, पहले पे हेड आया, दूसरे पे हेड आया, तीसरे पे भी हेड आ गया। हो सकता है पहले पे हेड आया, दूसरे पे हेड, अगले वाले पे टेल आ जाए, पहले पे हेड आया, दूसरे पे टेल आया, अगले वाले पे हेड आ जाए। इस तरीके से अगर देखा जाए, वेरिएशन किया जाए दोस्तों, तो कुल मिलाकर के आठ घटनाएं घटेंगी। आठ घटनाएं आपके, ये टोटल घटनाएं। क्लियर इतना? अब इतने कंक्लूजन से ध्यान से देखना, अगर आपने एक कॉइन टॉस किया तो सैंपल स्पेस टू, दो कॉइन टॉस किया तो सैंपल स्पेस फोर, तीन कॉइन टॉस किया तो सैंपल स्पेस एट हो गया। यानी ऐसा नहीं दिख रहा आपको two two power one, two two power two, two की पावर थ्री। इसका मतलब ये हुआ कभी भी अगर एन कॉइन टॉस किए गए, अगर एन कॉइन दोस्तों टॉस किए गए तो उस कंडीशन में कितनी हो जाएंगी sample space, two two power n. ध्यान रखिएगा, एन कॉइन टॉस करने की कंडीशन में जो हमारा सैंपल स्पेस होगा, इसको नोट करें, वो कितना होता है, टू टू पावर एन। यहां तक मुझे उम्मीद है सब लोगों ने नोट किया होगा। अब इसके बाद हम लोग यहाँ पे क्वेश्चन सॉल्व करना शुरू करने वाले हैं, ठीक है भाई, क्लियर समझ गए? और थोड़ा फोकस करें यहाँ पे, ठीक है। सारी क्लासेस होंगी यार, अब आ गए हैं तो क्लास तो लेंगे ही, अब नहीं थे इसलिए क्लास नहीं हो रही थी ना अभी तक, हम थे नहीं इसलिए क्लास नहीं हो रही थी। बहरहाल आगे बढ़ते हैं दोस्तों यहाँ पे। अब देखो इतने तो आइडिया हो गया, एक बार थम्स अप कर देना अगर क्लियर हो चुके हैं चीजें, और थोड़ा आप लोगों से उम्मीद है एक बार सेशन को शेयर भी करें। अब यहाँ पे क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं हम लोग, ठीक है। पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन इत्मीनान से नोट करो और जवाब देना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन लिख दे रहे हैं। क्वेश्चन मेरा यह है कि मैंने कहा आपसे two coins are tossed, two coins are tossed, दो कॉइन को टॉस किया गया, ठीक। फाइंड probability, फाइंड लिख लेना question, find probability to get, ठीक है, टू गेट। अब यहां पे कुछ और क्वेश्चन देखो, पहला क्वेश्चन ये है only two head on the top, ठीक है, ठीक है। क्वेश्चन आपके सामने क्या लिखा हुआ है, दो कॉइन टॉस किए गए और आपसे पहला सवाल जो मेरा बन रहा है वो कि बताइए only two head on the top. दूसरा, यहां से आप इनकी डेफिनेशन समझना शुरू करेंगे, यही होता है सब कुछ, ठीक है। At least one tail on the top, ठीक है। चलो पहले इन्हीं दो पे हम लोग बात करते हैं, ठीक है, पहले इन्हीं दो पे बात करते हैं। तो शुरू करते हैं एक एक करके। दो कॉइन टॉस किए गए, आपसे कहा जा रहा है कि बताएं find probability to get only two head on the top, सिर्फ और सिर्फ क्या हो, दो हेड दोस्तों टॉप पे हो। अब आप सबसे पहला काम क्या करें, ये देखो हम आपको बता दें कि कॉइन और डाइस जो होते हैं वो probability के आपका एक बेस तैयार करते हैं, ठीक है। स्टेप बाय स्टेप पढ़ोगे तो सब समझ में आएगा, बीच बीच में कूद कूद के पढ़ोगे तो कुछ नहीं समझ आएगा।
तो ये दोनों आपका एक तरीके से भूमिका बना रहे हैं। कॉइन और डाइस से रिलेटेड जो सवाल होते हैं आपकी एक मंच तैयार करते हैं कि आप probability सीखें अच्छे से। हमने यहाँ पे कहा दो कॉइन टॉस किए गए। सबसे पहला चीज आपके दिमाग में क्या आएगा कि सैंपल स्पेस क्या है। अगर दो कॉइन टॉस किए जाते हैं तो आपको पता है सैंपल स्पेस कितने होते हैं, चार होते हैं। चार का मतलब वही क्या क्या हो सकते हैं चार में भाई, या तो पहले पे हेड आएगा, दूसरे पे हेड, पहले पे हेड दूसरे पे टेल, या फिर पहले पे हेड, पहले पे दोस्तों टेल आ गया, पहले पे टेल आया, दूसरे पे हेड आया, और इधर टेल आया, इधर टेल आया, ठीक है। अब यहां से देखना शुरू करो। सबसे कहा गया कि ओनली टू हेड, तो सिर्फ दो हेड आए ये हमारे फेवर में रहेगा, सिर्फ दो हेड हमारे फेवर में रहेगा। इसका मतलब यहां पे जो सैंपल पॉइंट्स बनेंगे वो क्या बन जाएंगे, सैंपल पॉइंट्स दो हेड आपके, बताओ दो हेड कहां पे हैं, ओनली टू हेड बोला मैंने ना, तो उसमें सिर्फ दो हेड आपको चेक करना है। ओनली टू हेड कहां पे दिख रहा है, सिर्फ एक जगह पे दिख रहा है आपको, ओनली टू हेड वाला ये है, दो हेड हो, ठीक है। तो इसका मतलब ये हो जाएगी वैल्यू कितना, दो हेड एक ही घटना है ना, सिर्फ कितना है सैंपल पॉइंट कितना है आपके सामने, एक, एक ही घटना तो है। इन चार में से कितनी घटना आपके फेवर में है, सिर्फ एक घटना। एनी की वैल्यू ये हो गई। अब यहां पे हम लोग एन एस जैसा कि देख पा रहे हैं चार है, तो एन एस की वैल्यू क्या हो जाएगी वन बाई फोर के बराबर। तो ये हो गई मेरी probability, ठीक है ना। अगर हम सॉरी यार एन एस की वैल्यू लिख दी है, एन एस की वैल्यू चार पहले लिख चुके हैं, तो यहां पे हम लोग लिखेंगे जो probability ऑफ फेवरेबल इवेंट होगा वो कितना हो जाएगा, एन ई अपॉन एन एस यानी वन बाई फोर के बराबर। ये यहां तक ओके हो गया, ठीक है, डन। फिर इसके बाद आपसे कहा गया कि एटलीस्ट वन, इस पे बहुत फोकस करें आप, एटलीस्ट वन बोला गया। एटलीस्ट वन टेल का मतलब क्या हुआ कि कम से कम एक टेल हो। कम से कम एक टेल का मतलब क्या हुआ कि एक टेल होगा वो भी मेरे फेवर में, और एक से ज्यादा होगा वो भी मेरे फेवर में, ठीक है। एक टेल हो मेरे फेवर में, एक से ज्यादा का मतलब क्या हुआ, दो टेल हो वो भी मेरे फेवर में। तो जब एटलीस्ट वन बोला गया तो इसका मतलब, एक सेकंड यार, यहाँ पे क्या लिखा था, हेड हेड था ना, तो हमने कहा एटलीस्ट वन का मतलब क्या हुआ, कम से कम एक, कम से कम एक का मतलब एक भी होगा तब भी मेरे फेवर में, दो होगा तब भी मेरे फेवर में। टेल की बात की जा रही है ना, तो एक टेल यहां पे दिखा, एक टेल यहां पे दिखा, और एक से ज्यादा टेल यहां पे, यानी कम से कम एक का मतलब यह हुआ कि एक होगा तब भी मेरे फेवर में, एक से ज्यादा होगा तब भी मेरे फेवर में। तो कौन सा हमारे फेवर में नहीं होगा, कौन सा हमारे फेवर में नहीं होगा, जबकि एक भी टेल ना हो, तो उसकी सिर्फ एक घटना है। बाकी अगर देखा जाए यहाँ पे, अगर इस क्वेश्चन का आंसर देखा जाए तो यहाँ पे अगर सैंपल पॉइंट्स की आप बात करेंगे तो कितना दिख रहा है आपको, एक, दो और तीन, टोटल कितना दिख रहा है, तीन दिख रहा है। सैंपल स्पेस तो आपका चार है ही है, तो हमारी जो probability हो जाएगी वो क्या हो जाएगी दोस्तों, आप कहोगे तीन बटे चार के बराबर, ठीक है। तो एटलीस्ट वन जब बोला जाए तो यह बात ध्यान रखिएगा दोस्तों कि एटलीस्ट वन का मतलब यह होता है कम से कम एक हो, और एक से ज्यादा भी होंगे तब भी काम चलेगा, ठीक है ना, वो सारी घटनाएं मेरे फेवर में होंगी। तो ये हमारा एक तरीके से पहला सवाल रहा दोस्तों, इसको हटाते हैं, सेकंड पे आते हैं, अगले क्वेश्चन पे आते हैं, <clears throat> ठीक है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू मेरा, हमने कह दिया three coins are tossed, note करना इसको, थ्री कॉइन्स आर टॉस्ड, ठीक। अब हम आपसे कह रहे हैं फाइंड probability, यहां पे लिख लेना फाइंड probability, फाइंड probability. पहला सवाल जो है आपका वो ये है फाइंड probability टू गेट। पहला क्वेश्चन जो है आपके सामने वो क्या है दोस्तों, ओनली Two head on the top, only two head on the top, ठीक है। ये हमारा पहला सवाल है कि only two head on the top. Second question पे आते हैं दोस्तों। सेकंड क्वेश्चन पे मैंने आपसे कह दिया कि at utmost two tail on the top. ये जो आपके सामने शब्द यहाँ पे दिख रहे हैं दोस्तों, एटलीस्ट, ओनली, इन सब के बारे में आप चीजों को, इन सबको, इन सबको समझते चलें अच्छे से, ठीक है। ये सब जो अभी आपके सामने चल रहे हैं ना, ओनली, एटलीस्ट, ये सारी की सारी चीजें, इन सबको बहुत अच्छे से समझते चलें। तो चलिए, सवाल आपके सामने लिखा हुआ है, ठीक है। अब अपना दिमाग लगाएं कैसे करना है, कुछ चीजें हम आपको यहाँ पे बता रहे हैं, एक एक करके समझते चलिएगा। आप लोग कोशिश करें इसको, इनको सॉल्व करने की जल्दी जल्दी, ठीक है। ओके, <clears throat> बताओ फटाफट से आंसर, दोनों का आंसर बताओ कमेंट बॉक्स में, ठीक है। क्लियर इतना? चलो अलग अलग आंसर बता रहे हैं, तो सुने एक एक चीज। <clears throat> बेसिक आप कह रहे, एक बच्चा कह रहा है सर बेसिक से लो, ठीक है। तो ये शुरुआत है, जीरो लेवल जिसको कहते हैं ना, जीरो का माइनस लेवल कहते हैं। अगर आप अभी जस्ट ज्वाइन किए हो आप तब यही देख रहे हैं, बाकी मैंने इस टॉपिक की स्टार्टिंग जो की है आप वहां पहुंचे पहले। अभी बस 20 मिनट आप वीडियो पीछे करो तो आपको समझ आएगा कि कहां से शुरू किया गया, ठीक है। तो ये दोनों जो आपके कॉइन और ये डाइस वाला पार्ट है ना, ये आपका बस बेस ही क्लियर करता है। चलो शुरू करते हैं। ऑन द टॉप का मतलब जो कॉइन टॉस करते हो ना, तो सिक्का जब गिरता है तो एक सिक्का जब नीचे रहता है, एक सिक्का ऊपर रहता है, तो ऑन द टॉप का ये मतलब होता है, ठीक है। अब जरा ध्यान से देखें दोस्तों, सबसे पहला चीज तो आप मुझे ये बता दो कि तीन कॉइन जब टॉस किए गए हैं, यहाँ पे देखो head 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 head, sample space बना रहे हैं, टेल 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 टेल, ठीक है। फिर दो हेड, ये आप सीख लेना वरना फिर मुश्किल होगी जब तीन कॉइन टॉस कराया जाएगा तो, ठीक है, क्योंकि आपको फिर बना, जब अगर ये चीज ड्रॉ ही नहीं कर पाओगे तो आपके लिए परेशानी बन जाएगी फिर, ठीक है। तो कैसे बनाया जा रहा है आप देख पा रहे होंगे। सबसे पहले मैंने चार हेड चार टेल लिखे, फिर दो हेड दो टेल दो हेड दो टेल, फिर सिंगल हेड सिंगल टेल लिख रहे हैं। तो इस तरीके से आप आठ बना सकते हैं। ये क्या है, क्या बना आपके सामने कि अगर तीन कॉइन टॉस किए गए तो ये आपका सैंपल स्पेस होगा। एन एस की वैल्यू कितने के बराबर, आठ के बराबर हो जाएगी, ठीक है। एन एस की वैल्यू आठ के बराबर।
ठीक है, अब ध्यान से देखो, हमने, मेरा पहला सवाल था कि ओनली टू हेड, तो इसमें ओनली शब्द जब इस्तेमाल कर दिया जाता है तो आपको ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, आप बस देख लो क्या बोला उसने, ओनली टू हेड। कहां कहां पे दिख रहे हैं ओनली टू हेड, जरा देखो कहां कहां पे दिख रहे हैं only two head. Only two head हमें यहां पे दिख रहा है, ओनली टू हेड यहां पे दिख रहा है, यहां पे तो नहीं है, ओनली टू हेड यहां पे दिख रहा है, और कहीं पे दिख रहा है दो हेड, मतलब ना तो दो से ज्यादा हेड हो ना तो दो से ज्यादा कम हेड हो, दो हेड बोला तो दो ही हेड आपको चाहिए। तो कुल मिलाकर के हमने देखा कि सैंपल इस, अगर तीन कॉइन टॉस किए गए तो हमारे पास सैंपल स्पेस कुल घटनाएं कितनी घट सकती हैं, आठ घट सकती हैं। उनमें से कितनी घटनाएं मेरे फेवर में है उन्हीं को हम सैंपल पॉइंट कहते हैं। तो मेरे फेवर में यहाँ पे कितनी घटनाएं दिख रही हैं आपको, तीन घटनाएं दिख रही हैं। तो तीन घटनाएं दोस्तों मेरे फेवर में है। इसका मतलब जब हम यहाँ पे probability कैलकुलेट करेंगे तो ये वैल्यू कितने के बराबर आएगी, थ्री बाई एट के बराबर आएगी। ठीक है ना इतना। तो पहले सवाल का जो मेरा आंसर रहा दोस्तों वो क्या रहा, थ्री बाई एट। क्लियर इतना। अब थोड़ा सा आगे बढ़ते, कहा गया utmost two tail on the top, ज्यादा से ज्यादा दो टेल हो टॉप पे। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, जरा यहां पे देखा जाए, मतलब इसी में काउंट करना है आपको, इसी में आपको काउंट करना है कि ज्यादा से ज्यादा दो टेल। अब इसका शाब्दिक अर्थ समझें आप, ठीक है, ठीक है। तो जब हमने बोल दिया आपसे कि अटमो ज्यादा से ज्यादा दो टेल, टेल का मतलब क्या हुआ, ज्यादा से ज्यादा दो हो, यानी दो से ज्यादा ना हो। probability, हमने कहा ना कि कॉइन और डाइस आपकी probability की भूमिका बनाते बेस मंच तैयार करते हैं, वो वही काम है। ज्यादा से ज्यादा दो का मतलब क्या समझ पा रहे हो, दो से ज्यादा ना हो बस, दो टेल होंगे मेरे फेवर में होगा, एक टेल होगा मेरे फेवर में, एक भी टेल नहीं है फिर भी मेरे फेवर में। आपकी फेवर में कंडीशन बन क्या रही है, आपके फेवर में कंडीशन ये बन रही है कि ज्यादा से ज्यादा दो हो, यानी कि अगर दो टेल होगा तो मेरे फेवर में है, अगर एक टेल होगा तो भी मेरे फेवर में है, अगर एक भी टेल नहीं होगा तो भी मेरे फेवर में है। तो फेवर में कब नहीं है उस पर फोकस करें आप। यानी अगर आपसे पूछे बताएं कि एन ई डैश यानी कितनी घटनाएं आपके फेवर में नहीं है, तो दो से ज्यादा टेल जब होंगे वही घटना मात्र आपके फेवर में नहीं है। दो से ज्यादा टेल जब होंगे तो मेरे वही घटना मेरे फेवर में नहीं है। और दो से ज्यादा टेल कहां पे दिख रहे हैं, सिर्फ एक जगह पे दिख रहे हैं। दो से ज्यादा टेल सिर्फ एक जगह पे दिख रहे हैं, एक ही घटना ऐसी है दोस्तों जहां पे जो मेरे फेवर में नहीं है, बाकी सारी घटनाएं मेरे फेवर में है। ज्यादा से ज्यादा दो का यही मतलब हुआ ना कि दो होंगे तब भी मेरे फेवर में, एक होगा तब भी मेरे फेवर में, एक भी नहीं होगा तब भी मेरे फेवर में। टेल की बात कर रहे हैं। तो अगर इतनी घटनाएं हमारे फेवर में नहीं है तो हम देख, मतलब हमारे फेवर में है तो हम ये देखेंगे हमारे फेवर में क्या नहीं है। तो आपको पता चला एनी डैश की वैल्यू कितनी, एक घटना मात्र मेरे फेवर में नहीं है। तो यहां से अगर आप probability कैलकुलेट करेंगे कि probability of non favourable event, तो वो कितना आ जाएगी दोस्तों, वन बाई एट। लेकिन मुझे probability of favourable event count करना है, तो हम यहां से क्या कर लेंगे, पीई की वैल्यू जब निकालेंगे तो वन माइनस वन बाई एट कर देंगे और ये वैल्यू आ जाएगी सेवन बाई एट के बराबर। तो मेरा जवाब क्या रहा दोस्तों, सेवन बाई एट के बराबर। सर सैंपल स्पेस बनाना पड़ता है, हाँ इसमें क्वाइन वाले में आप ड्रॉ करना पड़ेगा, सिर्फ क्वाइन वाले सवाल में और कहीं पे नहीं, ठीक है।
बात समझ गए ना पूरी? मतलब आपको यह समझ आया कि हाँ यार कई सवाल ऐसे भी होंगे जहां पे मुझे नॉन फेवरेबल इवेंट निकाल करके और फिर वन से माइनस करके आंसर निकालना ये ज्यादा सरल पड़ेगा। वरना हमने जब कहा कि ज्यादा से ज्यादा दो टेल हो तो इससे ये आप बात आपको नहीं, ये, ये बात आपको साफ तौर पे दिख रही होगी कि यार अगर हम काउंट करते, दो से ज्यादा टेल की बात कर रहे हैं, अगर हम काउंट करते, यहाँ पे देखो दो से ज्यादा टेल की बात कर रहे हैं ना, जरा काउंट करें आप, ज्यादा से ज्यादा दो का मतलब ये हुआ कि एक भी टेल ना हो, यानी ये भी मेरे फेवर में होगा, एक, एक जीरो टेल, एक टेल और दो टेल मेरे फेवर में रहेगा, ठीक है, ये भी मेरे फेवर में, ये भी मेरे फेवर में, ये भी मेरे फेवर में, ये भी मेरे, क्योंकि टेल दिख रहा है ना, टेल तो दिख ही रहा है, और बस यहाँ पे जीरो टेल है तो भी मेरे फेवर में। तो इतने जो, जो मैंने ग्रीन कलर से सर्कल किए ना, वो सारी घटनाएं आपके फेवर में है, वो सारी घटनाएं आपके फेवर में है दोस्तों। तो इस तरीके से आपको आइडिया लग गया होगा हाँ भाई कि एटलीस्ट और एटलीस्ट और अटमोस्ट जो बोला जाता है उसका मतलब क्या है, ठीक है ना, आप उसका मतलब समझ आ गया होगा। अब इसी को थोड़ा सा और आगे, क्योंकि ये बस एक तरीके से बेस ही होता है, क्वाइन वगैरह से सवाल बहुत ज्यादा नहीं पूछे जाते, ठीक है। थोड़ा सा और आगे चीजों को बढ़ाते हैं दोस्तों, हम थोड़ा सा यहाँ पे डाइस की चर्चा हम लोग करते हैं, ठीक है, क्योंकि अल्टीमेट टारगेट हम लोग का क्या है, कार्ड और बॉल से रिलेटेड क्वेश्चन सॉल्व करना, ठीक है ना। तो चलो ध्यान से देखते हैं डाइस से रिलेटेड प्रॉब्लम जो बनती है उस पर क्या क्या चीजें हो सकती हैं, ठीक है। अभी तक की कहानी समझ आई हो तो हम चाहेंगे एक बार थम्स अप करिएगा आप सारे लोग, और चलो सेशन को शेयर वगैरह क्या ही बोले, ठीक है। चलो आगे देखो, यहाँ पे <clears throat> कर दो शेयर वगैरह आप लोग की अगर हिम्मत हो रही हो तो, अगर <laughs> हाँ बहुत मेहनत ना पड़ रही हो तो लाइक और एक शेयर भी ये सब करते चले, ठीक है। स्टार्ट किया जाए। देखो अब ये बताओ, अगर एक क्वाइन सॉरी अगर एक डाइस रोल कराया गया, ठीक है, अगर वन डाइस, ठीक है, अगर रोल कराया गया तो उस कंडीशन में सैंपल स्पेस क्या होंगे, कितनी घटनाएं घट सकती हैं, जल्दी बताओ फटाक से। अगर एक डाइस, लूडो तो खूब खेले होगे, नहीं लूडो तो खूब खेले होगे, अगर एक डाइस रोल कराया गया तो कुल मिला के कितनी घटनाएं घट सकती हैं? लूडो में कभी मतलब मार कुटाई हुई कि नहीं तुम लोग के घर पे, हैं <laughs> हुई कि नहीं, सही से बताना, मतलब हो गया बस लूडो फाड़ वाड़ के फेंक दिया गया एकदम। <laughs> मेरे साथ खूब हुआ ना, इसलिए बता रहे हैं। गर्मी की छुट्टी में लूडो होता था, मामा के यहाँ गए तो पता लगा बस कुछ देर हुआ, बस जय श्री राम हो गया, कहानी खत्म। बहरहाल इस पे आते हैं। तो एक डाइस अगर रोल कराया गया तो फिर उस कंडीशन में एक से लेकर के एक भी आ सकता है, दो तीन चार पांच छह कुछ भी आ सकता है, तो टोटल छह घटनाएं घट सकती हैं। अच्छा अगर दोस्तों दो डाइस रोल कराया गया तो उस कंडीशन में, उस कंडीशन में क्या होगा बताओ, बारह होगा कि छत्तीस? अगर एक डाइस रोल कराया गया तो कुल मिलाकर के छह घटनाएं घट सकती हैं, ठीक है, कुल मिलाकर के छह घटनाएं घट सकती हैं। अगर दो डाइस रोल कराया जाएगा तब बारह ना, छत्तीस होगा, ध्यान रखना, ठीक है। अब अगर कह दिया जाए तीन डाइस रोल कराया गया तो ठीक है, बेसिकली कहा यह जा रहा है यहाँ पे कि अगर एन डाइस रोल कराया जाएगा दोस्तों, एन डाइस अगर रोल कराया जाएगा तो उस कंडीशन में जो सैंपल स्पेस बनेंगे वो क्या बन जाएंगे, सिक्स टू पावर एन। इसको बस ध्यान रखना, ठीक है ना। अगर एक डाइस रोल कराया गया तो कुल मिलाकर के छह पॉसिबल इवेंट्स हैं, दो डाइस रोल कराया गया तो हमारे कितने हो जाएंगे, छत्तीस, तीन डाइस रोल कराया गया तो दो सौ सोलह, और उसके बाद अगर एन डाइस रोल कराए जाते हैं तो सैंपल स्पेस आप यहां से डिफाइन कर सकते हैं। अब देखो जब सैंपल पॉइंट निकालना होगा तब कैसे बनेगा, क्वेश्चन नोट करें आप सारे लोग, ठीक है, क्वेश्चन नोट करें। क्वेश्चन ये कह रहा है कि चलो टू डाइस आर रोल्ड, ठीक है, टू डाइस आर रोल्ड, ठीक है, और हम आपसे कह रहे हैं कि फाइंड probability, फाइंड probability, ठीक है, फाइंड probability टू गेट, पहला सवाल, सम इज नाइन, मतलब ऐसे बोला गया ये आ, मतलब दोनों सरफेस पे जो आए उनका सम क्या हो, नाइन हो। इस बात को सम से हम कहना क्या चाह रहे हैं भाई, मान लीजिए आपने दो डाइस रोल कराए, ये आपका पहला डाइस है, ठीक है, ये आपका पहला डाइस है और दूसरा डाइस ऐसे गिरा, ठीक है, दो डाइस आपने रोल कराए, दो डाइस ऐसे गिरे, और हम आपसे ये कह रहे हैं कि दोनों डाइस पे जो ऊपर आ रहा है ना उसका सम कितना हो दोस्तों, नाइन हो, उसका सम क्या हो, नाइन हो। इसका मतलब कितनी का भाई, मान लीजिए कि पहले पे तीन आया, पहले पे तीन आया और अगले वाले पे कितने आ गए, छह आ गए। इसका मतलब अब देखो सम नाइन है ना, तो यही आपसे पूछा जा रहा है, ठीक है, यही आपसे पूछा जा रहा है। सर आप स्क्रीनशॉट नहीं लेने दे रहे बेटा, यूट्यूब का यूट्यूब पे वीडियो ना आप जहां पे आपका मन करे इसे रोक लिया करो, थोड़ा सा पीछे करोगे तो पीछे आ जाएगा वीडियो, है ना, लाइव ये सब खेल सकते हैं आप। तो तीन और छह आपके सामने दिख गया दोस्तों। तो इस तरीके से आपको काउंट करना है, ऐसे कितने केसेस बनेंगे भाई। मान लीजिए कि यहाँ पे आपके सामने इसमें मान लो चार आ जाए और इसमें पता लगा पांच आ जाए, तब भी तो आपके फेवर में होगा। तो इस तरीके से कहा जा रहा है कि बताएं दोनों पे जो योगफल आए वो नौ हो, तो ऐसे कितने घटनाएं घटेंगी, इसी बात की probability आपको निकालनी है। तो आपने सबसे पहले चीज इस पे फोकस करें, दो डाइस रोल, अगर दो डाइस रोल कराया गया इसका मतलब टोटल कितनी घटनाएं घट सकती है दोस्तों, आपको हो गए छत्तीस घटनाएं, सैंपल स्पेस तो आपका थर्टी सिक्स ही होगा। मुद्दा यहाँ पे किस चीज को फाइंड करने का है, सैंपल पॉइंट्स निकालने का है। तो अगर योगफल आप नाइन चाह रहे हैं, अगर आप सम दोस्तों नाइन चाह रहे हैं तो क्या क्या घटनाएं घट सकती है। देखो या तो पहले पे एक आए और अगले वाले पे आठ आ जाए, ये भी हमारे फेवर में एक घटना होगी, होगी कि नहीं होगी बताओ, बताओ। <clears throat> पहले पे एक आए दूसरे वाले डाइस पे आठ आ जाए, तो किसी को यहां पे बताओ पहले परेशानी तो नहीं हुई, करते हैं बच्चे, इसलिए मैंने आठ लिखा है। ध्यान रखना कोई ऐसा डाइस अब तक नहीं बना है जिसमें छह से ज्यादा आ जाए, तो हमेशा मैक्सिमम छह ही होगा, इसलिए आठ मत ले लेना उठा के, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि दोस्तों पहले डाइस पे तीन आए और अगले वाले पे छह आए। तो हमने कैसे किया, हमने कहा कि पहले पे छह आए, उसके बाद जितना रिमेनिंग है उसको मैंने यहाँ पे चिपका दिया तीन और छह। तो पहले डाइस पे तीन आए, अगले पे छह आए, इसका मतलब पहले वाले पे छह आए, दूसरे वाले पे तीन आए, ये भी तो मेरे फेवर में है, तो नौ हो गया ना। अच्छा जी, अब मान लीजिए पहले पे चार आता है, अगले वाले पे पांच आ जाता है, या फिर अगले पे इस पे पांच आया, इस पे चार आ गया, तो ये भी मेरे फेवर है। तो कुल मिलाकर के इसके अलावा तो कुछ नहीं बचेगा ना, इसके अलावा तो कुछ नहीं होगा। इसका मतलब ये जो आपने एन ई सैंपल पॉइंट्स आपने निकाले, तो सैंपल पॉइंट्स इतने केसेस बने, तो सैंपल पॉइंट टोटल कितने केस हो गए? अगर यहां पे आप देखें तो सैंपल पॉइंट्स ये हैं आपके, टोटल कितने केस हुए? चार। सैंपल स्पेस कितनी घटनाएं घट सकती हैं? छत्तीस। आपके फेवर में कितने? चार। तो probability जब आप निकालेंगे तो क्या लिखेंगे आप? probability आप लिखेंगे फोर बाई थर्टी सिक्स, यानी आपका जो आंसर रहा वो आ गया आपका वन अपॉन नाइन के बराबर। ठीक है, इतना <clears throat> क्लियर ना? स्टेप बाय स्टेप हम कह रहे हैं समझते रहेंगे, सब समझ आएगा। बीच बीच में तोड़ मरोड़ के अभी अभी मान लो जो बच्चा आज की क्लास नहीं कर रहा है, कल डायरेक्ट वो उस वाले जब हम कार्ड के क्वेश्चन करवाएंगे या फिर हम बॉल से रिलेटेड क्वेश्चन करवाएंगे तो उसको फिर बिल्कुल पल्ले नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो इसलिए कहा जाता है स्टेप बाय स्टेप चीजें सीखें, ठीक है भाई। अगले सवाल पे पढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। वही सेम चीज है, क्वेश्चन वही है हमारा कि दो डाइस मैंने रोल कराया है, भाई दो डाइस पे ही सबसे ज्यादा सवाल बनते हैं। दो डाइस मैंने अगर आप रोल्ड कराया, रोल कराया तो हम आपसे कह रहे हैं, देखो <clears throat> हम आपसे यहाँ पे कह रहे हैं कि फाइंड probability, लिख लेना इस चीज को कि फाइंड probability, फाइंड probability किस चीज की probability भाई। पहला क्वेश्चन इस पे मैंने कह दिया कि sum is a prime number, low sum is a prime number, ठीक। तो अब पहले तो ये देखो आप कि प्राइम नंबर होते कितने हैं बारह तक। पहले तो आप ये देखेंगे कि बारह तक प्राइम नंबर होते कितने हैं। बारह तक क्यों कह रहे हैं? क्योंकि दो डाइस रोल कराने पे जो मैक्सिमम सम मिल सकता है, मैक्सिमम सम क्या मिलेगा कि दोनों पे छह आ जाए, तभी तभी तो मैक्सिमम वही दोनों पे छह आ जाए। तो बारह तक, बारह से ज्यादा बारह से ज्यादा सम तो हो नहीं सकता। तो आप ये सबसे पहले चेक करें कि जब दो डाइस रोल कराया गया तो बारह मैक्सिमम आ सकता है, तो बारह तक कितने प्राइम नंबर्स हैं, पहले इस पे फोकस करें, ठीक है। पहले आप ये फोकस करें कि बारह तक दोस्तों कितने प्राइम नंबर्स होते हैं, इस पे फोकस करें आप। तो आप कहेंगे गुरुजी बारह तक अगर प्राइम नंबर की बात की जाए तो एक प्राइम है कि नहीं बताओ, वन प्राइम नंबर होता है कि नहीं, इतना बता दो बस मुझे, क्या वन प्राइम होता है?
हम्म, बहुत सारे बच्चे भ्रम में रहते हैं कि वन भी प्राइम होता है। ध्यान रखना वन ना तो प्राइम होता है ना ही कंपोजिट होता है। तो प्राइम नंबर क्या क्या हो सकता है? दो आ सकता है, है भाई, तीन भी हो सकता है, पांच भी हो सकता है, सात भी हो सकता है, ग्यारह भी हो सकता है। अब सैंपल पॉइंट आप कैलकुलेट करो, क्योंकि, क्योंकि जब दो डाइस रोल कराया गया तो सैंपल स्पेस तो आपके पास है ही है। दो डाइस के दाम पे कितना, छत्तीस। मेन खेल तो सैंपल पॉइंट ड्रॉ करना है ना, यहाँ पे मेन खेल तो सैंपल पॉइंट्स ड्रॉ करने हैं। तो बारह तक जो है इतनी चीजें आपको, अगर सम इतना है तो हमारे फेवर में है। मुद्दा यहाँ पे यह है कि दो आने के कितने केसेस, मुद्दा यहाँ पे यह है कि दो आने के कितने केसेस भाई। अगर दो डाइस रोल करा रहे हो तो दो कब कब आ सकता है, या तो पहले पे वन आए और अगले पे भी वन आ जाए, इसके अलावा और कोई भी घटना नहीं है कि दोनों पे सम दो आ जाए। टू एंड शून्य नहीं हो सकता, दो और जीरो नहीं हो सकता। तो इसलिए इसका मतलब दो आने का सिर्फ एक केस होगा कि पहले पे, पहले डाइस पे भी वन आए और अगले वाले पे भी वन आए। तीन आने के कितने केसेस, इस पे वन आ गया, इस पे भी वन आ गया, और सॉरी वन और वन कह रहे हैं यार, पहले पे वन आए अगले वाले पे टू आ जाए, या फिर इस पे टू आए और अगले वाले पे वन आ जाए। तीन के और कोई केस तो मुझे नहीं लगता बनेंगे, ठीक है। इतना इतने केस तीन के लिए हो गए। पांच के लिए देखो, पहले पे एक लिखा, अगले वाले पे चार आ गया, और पहले वाले पे चार, अगले वाले पे वन आ गया। ऐसे यहां पे दो आए, पहले वाले पे अगले वाले पे तीन आ जाए, और पहले वाले पे तीन अगले वाले पे दो, ये भी हमारे फेवर में होगा। डन। सेवन पे आ जाते हैं, पहले पे वन आया, अगले पे सिक्स आया, और पहले पे सिक्स और अगले पे वन आ गया, दो केस। पहले पे दो आया, अगले पे पांच आ गया, अगले वाले पे पांच और पहले वाले पे दो आ गया, ये भी हमारे फेवर में। ऐसे यहाँ पे पहले पे तीन, अगले पे चार, और इस पे भी चार और इस पे भी तीन। अभी आपको लग रहा है बहुत बड़ा बन रहा है सवाल ना, बड़ा नहीं है ये। अभी आपको, अभी आप अगर शुरुआत कर रहे हो तो एक बार आपको देखने में लगता है, बाकी इसका पूरा सिस्टम होता है भाई। सात चाहिए आपको, लास्ट वाले पे छह रख के जितना बचा वो, और फिर एक को ही बढ़ाते चले जा रहे हैं, ठीक है, कहानी खत्म। ग्यारह के लिए कितने केसेस, पहले पे पांच आए, अगले वाले पे छह, और इस पे छह, इस पे पांच। तो ये हमारा सैंपल पॉइंट रहा, ठीक है, ये रहे हमारे सैंपल पॉइंट। अब काउंट कर लो कि सैंपल पॉइंट कितने बने। जैसे दो आने के कितने केस, एक केस, तीन आने के कितने केस, दो केस, पांच आने के कितने केस दोस्तों, चार केस, इसके सात आने के कितने केस हो गए, छह केस, और ग्यारह आने के कितने केस हो गए, दो केस हो गए। सबको ऐड कर लो, दो एक तीन तीन चार सात सात चार दो छह एक सात सात छह तेरह तेरह दो पंद्रह। यानी यहां पे अगर सैंपल पॉइंट की बात की जाए तो कितने बन रहे हैं, पंद्रह बन रहे हैं। सैंपल पॉइंट्स कितने बन रहे हैं, पंद्रह बन रहे हैं। टोटल घटनाएं, यानी ऐसा सरल शब्दों में समझें आप कि जब दो डाइस रोल कराया गया तो कुल घटनाएं घटी छत, कुल घट, घटनाएं जो घट सकती हैं वो हो सकती है छत्तीस, और उसमें जो आपके फेवर में है वो कितनी है दोस्तों, पंद्रह। तो यहाँ पे जब हम probability कैलकुलेट करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, फिफ्टीन डिवाइड बाई थर्टी सिक्स, और जब सॉल्व करेंगे तो ये वैल्यू आएगी पांच बटे बारह के बराबर। तो ये रही दोस्तों हमारी probability. क्लियर इतना, ठीक है।
मजा आया? ये अभी अभी हाँ, अभी probability का ये मंच है एक तरीके से, ठीक है। क्लास वन है, बेसिक क्लास है, इंट्रोडक्शन एक तरीके से probability का मिला। सवाल ये सब बनते हैं, अब आसानी से आप लोग सवाल निकाल सकते हैं। जरा ध्यान से देखें, मान लीजिए इसी में मैंने आपसे कह दिया सवाल आपके लिए एक होमवर्क का भी हम आपको दे रहे हैं। <clears throat> दो डाइस रोल कराया गया, होमवर्क क्वेश्चन आप नोट कर लो, ठीक है। दो डाइस रोल कराया गया और आपको बताना है sum is multiple of four, इसका आंसर देना सारे लोग। Sum is multiple of four, जो सम है दोस्तों वो क्या हो, चार का मल्टीपल हो, ठीक है, क्लियर, चार का मल्टीपल हो। इसका आंसर आप लोग अभी कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं, अभी कमेंट बॉक्स में दें, वरना वीडियो खत्म होने के बाद आप आंसर करना है इसका कहां पे, कमेंट बॉक्स में, ठीक है, समझ गए ना। तो ये कहानी है, कल हम सेकंड क्लास करेंगे। अच्छा एक बार ये बताओ, दक्ष में कितने लोग अभी एनरोल नहीं कराए? तो अभी जितने लोग दक्ष में एनरोल ना कराए हो भैया, ठीक है, आराम से आके एनरोल करा लेना। आज इकतीस तारीख है, फाइनेंशियल ईयर का भी लास्ट डे है, डबल वैलिडिटी का भी ऑफर है, कोड आप सबको पता ही होगा वाई वन सेवन नाइन, ठीक है। तो देखो हम थोड़ा सा बैचेस के बारे में भी बता देते हैं आप लोग को। <clears throat> देखो अभी जो अगर आप rbi का फॉर्म फिल किए हैं तो आपके लिए जो क्रैश कोर्स चल रहा है rbi अटेंडेंट के लिए, ठीक है, हम इसलिए बता रहे हैं क्योंकि ध्यान रखना आज आखिरी दिन है, मंथ एंड वाला जो है ना, फाइनेंशियल ईयर भी एंड हो रहा है, तो सारे ऑफर आज हैं, आप अपनी सुविधा अनुसार इनका चयन कर सकते हैं। क्रैश कोर्स, इसमें मॉक टेस्ट भी है, ठीक है, लाइव मॉक भी है, ठीक है। ये आप, हाँ, इसकी क्लास ग्यारह से साढ़े बारह होती है, ठीक है, इसको आप एनरोल करा सकते हैं, ठीक है। या फिर आपका हो गया क्या, जो अभी फाउंडेशन चल रहा है जिसमें दक्ष, दक्ष वॉरियर, उड़ान शिखर, ये सारे के सारे, ठीक है, फाउंडेशन बैच जिसमें कि आपका जो आपके sbi clerk वगैरह की जो भी प्रिपरेशन कर रहे हैं सारे लोग, इस पे फोकस करें फाउंडेशन बैच के बारे में, ठीक है। ये है आपका, हम आपको यहीं पे लेके चल के दिखाते हैं यार, हाँ यहीं पे चल के दिखाते हैं हम आपको, सबसे बढ़िया है ना। ये है आपका adda247 डॉट कॉम। अब देखो यहाँ पे फाउंडेशन क्लासेस के बारे में, ठीक है, ये है लाइव क्लासेस, ठीक है। यहाँ पे आप देखें दोस्तों, ये आपका फाउंडेशन, ठीक है, इस फाउंडेशन बैच में दक्ष, उड़ान, वॉरियर, शिखर, ये सारे के सारे हैं। अभी आप अगर इसको अप्लाई करते हैं, मतलब मान लीजिए दक्ष आप एनरोल कराना चाहते हैं, आप इस पे कूपन कोड अप्लाई करेंगे वाई वन सेवन नाइन, ठीक है, Y one seven nine, Y one seven nine, ठीक है, तो ग्यारह सौ उनचास दिख रहा है ना अभी, ये आपको हाँ और भी ऑफ मिलेगा जब आप वहाँ पे जाएंगे, ठीक है। जब अभी आप एप्लीकेशन पे जाएंगे तो कोड आप अप्लाई करेंगे वाई वन सेवन नाइन, तो और मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है, वाई वन सेवन। चलो ठीक है दोस्तों, खुश रहें आप सारे लोग। बाकी टेस्ट सीरीज वगैरह भी जो भी लेना होगा आज ले लेना, कहने का मतलब ये, ठीक है। कल से सारी आ, मतलब यूट्यूब वाली क्लास सुबह नौ बजे होती है ना, सुबह नौ बजे और दोपहर में एक बजे, सबका सारी क्लासेस आज से कंटिन्यू हो जाएंगी मेरी, ठीक है। चलो खुश रहो, फिर ख्याल रखो अपना, ठीक है, बिंदास टाइप में। Thank you so much to all of you, thank you.